अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे chicken steam roast. ये बहुत मज़े का रोस्ट बनता है। वीडियो आपने पूरी देखनी है, बिगनर्स को बहुत से इसमें टिप मिलेंगे। ये चिकन मैंने लिए हैं छः अदद बड़े पीस, अच्छी तरह धो के इसके अंदर कट लगा के ये मैंने पानी में डाल के इसके अंदर चार से पाँच खाने के चम्मच सिरका डाला है और इस तरह पानी में डिप कर दिया था आधा घंटा पहले। ये अब मैं इसके अंदर से पानी निकाल दूँगी। अब इसको मैरिनेट करेंगे। ये मैंने दही लिया एक कप, Oil two tbsp, चार खाने के चम्मच लेमन जूस फोर tbsp, two teaspoon नमक, एक टीस्पून मैंने ये Chaat masala लिया है, एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी टीस्पून अजवाइन पिसी, टू टीस्पून ज़ीरा, टू टीस्पून धनिया पिसा, आध एक टीस्पून मेथी, टू टीस्पून Kachri powder, ये रेड मिर्च कुटी और पिसी टू टू टीस्पून, काली मिर्च आधी टीस्पून, हल्दी एक टीस्पून और ये Food colour आधी टीस्पून या हस्ब ज़रूरत। ये मैं मसालों की सारी मैंने ये डिस्क्रिप्शन में दी होती है क्वांटिटी, आप उधर चेक कर लिया करें। ये देखने में मसाले बहुत ज़्यादा लग रहे हैं, लेकिन ये सारे मसाले घर से निकल आएंगे। ये दही डालें बाउल में और इसके अंदर मैं सारे मसाले और ये लेमन जूस Oil डाल के इसको मिक्स करूँगी। इसको अच्छी तरह मिक्स करके लेमन जूस और Oil, Oil इसके अंदर सिर्फ दो खाने के चम्मच जाएगा। ये मेरे पास बड़े छः पीस हैं, मैंने बड़े छः पीस लिए हैं। इसके अंदर ये सारे मसाले ऐड कर रही हूँ इतनी क्वांटिटी के। ये बहुत चटपटा सा रोस्ट बना था। आप अपनी मर्ज़ी से जितना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने बड़े पीस लिए हैं, आप छोटे पीस भी ले सकते हैं। अब एक एक पीस को उठा के इसके अंदर अच्छी तरह ये मसाला लगाऊंगी। कट के अंदर भी इस तरह हाथों से एक एक पीस को लगा के इस दूसरे बर्तन में रखती जाऊंगी। इस तरह आप मैरिनेट करके इसको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं, फिर जब चाहें तो आप रोस्ट बना सकते हैं। वो जितना मैरिनेट होगा, जितनी देर, इतना ही ज़्यादा इसके अंदर तक फ्लेवर जाएगा। ये वैसे भी गल जाना था, मैंने वो सिरका डाला है, लेमन जूस डाला है, लेकिन Kachri powder डालें तो बहुत ही टेंडर जल्दी हो जाता है। ये इस तरह मैं सारे पीसों को लगा के ये मसाला भी इसके ऊपर डाल दूँगी। मैं इसको ओवरनाइट के लिए छोड़ूंगी, मैंने ये कल बनाना है। ये मैं एयर टाइट डब्बे में बंद करके फ्रीज़र में रख दूँगी।
इस तरह करके एयर टाइट बंद और फ्रीज़र में। आपने भी अगर फ्रीज़र में रखना है तो जब बनाना है आपने, कुछ देर पहले निकाल के आप बाहर काउंटर पे रख दें, फिर इसको आप बनाएं। ये मैंने कढ़ाई चूल्हे पे रखी है, इसको सिर्फ ग्रीस किया ऑयल से और चूल्हा ऑन किया है, मैंने फुल आंच पे ऑन किया है। अब इसके अंदर ये एक एक पीस करके फैला के रखूँगी। ये कढ़ाई में भी पतीले में भी बहुत ही अच्छा ये स्टीम रोस्ट बनता है। ये सारे पीस इस तरह फैला के इसके अंदर रखूँगी। जब एक तरफ कलर आ जाएगा अच्छा सा, फिर मैं पलट के दूसरी तरफ भी दोनों तरफ अच्छा सा कलर दूंगी। इस तरह साइड पे करते जाएं और सही तरीके से फैला के रखूँगी। एक तरफ कलर आ जाए फिर इसको पलट के दूसरी तरफ कर दें, दोनों तरफ अच्छा सा कलर आ जाए। फिर इसके बाद वो जो मसाला बचा था डब्बे में वो मैं इसके अंदर डालूंगी। ये देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आ रहा है। आप चाहें तो दो थोड़े थोड़े पीस डाल के इस तरह कलर दे लें, फिर एक ही दफ़ा डाल के वो जो मसाला बचा हुआ है डब्बे में वो मैं ऐड करूँगी इसके अंदर, उसी में पकेगा। फिर उसको ढक के रखूँगी। ये सारा इसके अंदर डाल दूँगी। ये अजवाइन आपने ज़रूर डालनी है, ये बहुत मज़े का बनता है। इस तरह होममेड मसाले से बहुत मज़े का ये रोस्ट बनता है। इसका मैं ढक्कन बंद करके इसको रख दूँगी। इसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट बाद खोल के फिर इसकी साइड चेंज करूँगी। ये जल्दी बन जाता है थर्टी फाइव फोर्टी मिनट में। आप देख सकते हैं अगर छोटे पीस होंगे तो वो भी जल्दी बन जाएंगे। अब इस इन सब को पलट दूंगी। ये दही वाले पानी में ही बहुत अच्छा सा टेंडर हो जाएगा। अब फिर ढक के रखूँगी, फिर कुछ देर बाद खोल के फिर इसको हिला दूँगी। ये आप देख सकते हैं हड्डियों से वो गोश्त उतर चुका है, ये गल चुका है। अब थोड़ी देर इसको इस तरह पकाऊंगी। आप अगर चेक करें, अगर इस तरह ज़्यादा गल जाए तो आप इसको फिर नंगा रख के इसकी ग्रेवी ये खुश्क कर सकते हैं। और कुछ ग्रेवी आपको रखनी चाहिए अंदर, वो जो आप अलग बाउल में भी सर्व करें वो साथ, तो बहुत मज़े की लगती है।
सबको पलट के ये आप देख सकते हैं वो गल चुका है। ये इसकी निशानी है, जब वो हड्डियों से साइड पे उतरने इकट्ठा हो जाता है तो ये गल जाता है। अब बस थोड़ी देर इसको रखूँगी, फिर मैं वो इसके अंदर से ही ग्रेवी निकाल लूँगी। कलर भी बहुत अच्छा आया है और गल भी गया है। अब इसका फिर ढक्कन बंद करके थोड़ी देर रख दूँगी। आप देख सकते हैं जब चूल्हा हम बंद कर देते हैं तो वो बर्तन गर्म होता है, तो वो जितना मसाला थोड़ा सा नीचे होता है वो खुश्क होके बोटियों के साथ ही लग जाता है। ये मैंने थोड़ी सी बाउल में डाल ली थी साथ सर्व करने के लिए। ये ग्रेवी बहुत मज़े की होती है। जब बन जाए तो आप इसको ढक के कुछ देर रख दें। आप देख सकते हैं ये वही वाला मसाला उसके साथ लग जाता है और कलर में भी बहुत अच्छा लगता है, देखने में भी, और मज़े का भी बहुत होता है। आप देख सकते हैं कढ़ाई में कितना अच्छा बना है रोस्ट। अब इसको निकालें किसी प्लेटर में। ये मैंने एक ग्रीन चटनी साथ दही में मिक्स करके रखी है और साथ वो वाली ग्रेवी इसकी। ये बहुत मज़े का रोस्ट बनता है, आप बनाएं। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को subscribe करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।